फ्रेंड्स, आपने dahi bhalle या दही बड़े तो बहुत खाए होंगे, मगर आज हम बनाने जा रहे हैं Mini Dahi bhalle। यह जितना देखने में क्यूट लगता है dahi pakodi जैसे, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में स्वादिष्ट होता है। और इसमें हम कुछ ऐसी चीज़ों को डालेंगे जिससे इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और bell icon दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को Like ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर हमने लिया है उड़द दाल और इसे हमने ओवरनाइट यानी रात भर के लिए सोक कर दिया था, भिगो दिया था। इसे अच्छे से दो बार धुल के पानी निकाल दिया है। अब इसे हम पीसेंगे। पीसना है यहाँ पर दरदरा, यानी हल्का सा कोर्स पीसना है, दरदरा। पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ज़रूरत पड़ी तो बस एक दो चम्मच पानी ही डालेंगे। तो इसका एक दरदरा गाढ़ा सा पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। इसे आप कम से कम छः घंटे तो ज़रूर भिगोएं। ये देखिए यहाँ पे दरदरा पेस्ट तैयार हो चुका है। तो इसे किसी थाली या परात में हम निकाल लेते हैं। इसे हमें बेसिकली अब फेंटना है। हमने यहाँ पर एक कप दाल लिया था। तो अब इसमें हम कुछ और चीज़ें डालेंगे जिससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये थोड़ा सा कटा हुआ अदरक है, बारीक कटा हुआ। इसमें डाल देंगे ये थोड़ी सी हरी मिर्ची, ये डेढ़ से दो हरी मिर्च है। थोड़े से बारीक कटे हुए करी पत्ते डाले हमने चॉप करके। थोड़ी सी हरी धनिया बारीक कटी हुई इसमें डालेंगे, थोड़ी सी एक चौथाई छोटी चम्मच हींग। इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। इसमें डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च चार से छः पीस है। तो अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है और इसे हमें फेंटना है। तो अच्छे से फेंटेंगे जब तक कि ये लाइट ना हो जाए। तो बेसिकली इसके अंदर हवा भर जाए अच्छे से तभी ये लाइट होगा। और बिना सोडे के, यानी बिना मीठे सोडे के ये बहुत अच्छे से फूलेगा। तो बिना सोडे के बनाने के लिए आपको अच्छे से फेंटना होगा ताकि इसके अंदर हवा इनकॉर्पोरेट हो जाए, हवा भर जाए। तो यहाँ पर हमने इसे तीन चार मिनट अच्छे से फेंटा है। अब इसका एक वाटर टेस्ट करेंगे। देखिए, एक बॉल या कटोरी में पानी लें और उसमें थोड़ा सा ये पीस डाल के देखें, थोड़ा सा हिस्सा, और देखेंगे ये तैरने लगा है। ये देखिए, इसका मतलब है कि इसमें अच्छे से एरिएशन हो चुका है और ये फ्राई करने के लिए बिल्कुल रेडी है।
तो अब हम इसकी गरम तेल में इस तरीके से छोटी-छोटी पकौड़ियाँ काटेंगे। तो यहाँ पर तेल गरम है, मीडियम गरम है और आंच को मीडियम लो के बीच ही रखना है। हाथों में थोड़ा सा पानी लगाएंगे और हम मिक्सचर को लेकर के छोटी-छोटी पकौड़ियों का शेप देंगे। तो अब इसे हमें धीमी मध्यम आंच के बीच में ही इसको फ्राई करना है और जब तक ये हल्की सुनहरी नहीं हो जाती है इसको चलाते रहना है और अलटते पलटते रहना है। तो साइड में हम यहाँ पर दही की भी तैयारी कर लेंगे। हमने यहाँ पर दो कप दही लिया है। थोड़ा सा डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, एक टेबलस्पून चीनी। तो हम सबसे पहले इसका लम्स यानी जो इसकी गठान है उसको अच्छे से निकाल देंगे, फेंट लेंगे अच्छे से। तो आप इसका नमक बराबर करने के लिए इसमें सफ़ेद नमक भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे पानी। पानी इसलिए क्योंकि हम पकौड़ियों को डायरेक्ट पानी में नहीं डालेंगे, बल्कि डायरेक्ट इसमें डालेंगे दही में, तो वो पानी एब्जॉर्ब करेंगे। तो यहाँ पर हमें दही को बेसिकली पतला रखना है। तो हमने तकरीबन डेढ़ कप पानी डाल दिया है इसमें और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये दही रेडी हो जाएगा। इसको हम साइड में रख देंगे। तो इसमें हमें अभी थोड़ा सा नमक कम लग रहा है तो हम थोड़ा सा वाइट सॉल्ट भी इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, इसे हम साइड में रख देते हैं। इधर हमारे छोटे Mini Dahi bhalle रेडी हो चुके हैं, इसको निकाल लेते हैं। बहुत ही फ्लफ़ी बने हैं और इसे हम निकाल के डायरेक्ट दही में ऐड करेंगे, किसी पानी वगैरह में ऐड नहीं करेंगे। आप चाहें तो पानी में भी डाल के निकाल सकते हैं। फिर उसके लिए दही को गाढ़ा रखना चाहिए आपको। तो इसे अब हम चला देंगे और डेढ़ से दो घंटे के लिए इसे सोख होने देंगे, जिससे कि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है।
तो इसे ढक कर के हम रख देते हैं। और यहाँ पर देखिए तकरीबन एक घंटे हुए हैं, उससे भी कम हुए हैं। भाई हमसे तो रहा नहीं गया, हम इसे जा रहे हैं करने टेस्ट। और अब देखते हैं इसकी क्या पोजीशन है। तो अब इसे हम सर्व कर लेंगे। इसको सर्व करेंगे हम। यहाँ पर हमने सोंठ चटनी बना के रखी हुई है, उसको हम डालेंगे। और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी हरी धनिया। तो इसे super duper soft खाना है तो दो घंटे इंतज़ार कीजिए, ना रहा जाए तो एक घंटे में भी खा सकते हैं। उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा हो Like कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिए। हमसे जुड़ने के लिए घंटी को दबाइए। सभी वीडियोस की जानकारी के लिए ऑल नोटिफिकेशन क्लिक कीजिए। मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ। Till then bye bye, take care, thank you so much.